भगवान से आ, कुछ कुछ मांगोगे तो वो कुछ कुछ देगा, उससे बहुत कुछ मांगोगे तो बहुत कुछ देगा, सब कुछ मांगोगे तो सब कुछ देगा, और कुछ भी नहीं मांगोगे तो अपने आप को दे देगा। मिला तो उसकी कृपा और नहीं मिला तो उसकी इच्छा। ये मन खींचता है बाहर की ओर, आत्मा खींचती है परमात्मा की ओर।
हाँ।
आदमी जब जन्म लेता है श्वासें होती हैं पर नाम नहीं होता, और जब मरता है तो नाम होता है पर सांसें नहीं होती।
हम्म। सांसें नहीं होती।
और दुनिया को खुश करने के चक्कर में मत पड़ो, दुनिया कभी किसी से खुश नहीं होती।
हाँ। तो दोस्तों, part two of this podcast में आपका स्वागत है। पहले पार्ट को इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और इस वाले पार्ट में बहुत गहरी बातें हुई हैं, जो बातें पहले पार्ट में रह गई थी वो भी इसमें कवर हुई हैं। आप इसको आखिर तक देखिएगा और बताइएगा कि ये पार्ट सुन के और ये पूरा podcast सुन के आपके जीवन में क्या बदलाव आया। तो जैसे जब इंसान निराश होता है, जब इंसान के जीवन में दुख आता है, तो दुख क्या इंसान के मन की उपज है या हालातों की उपज है?
देखिए, कष्ट हमेशा शरीर का होता है, पेन हमेशा शरीर का होता है, लेकिन दुख मन का होता है।
हम्म।
पेन को अब किसी को दर्द हो रहा है, कहीं लग गई, हम उससे ये कहें नहीं नहीं कहीं नहीं लगी, लगी नहीं है, दर्द नहीं हो सकता, तो आप उससे ये आशा नहीं कर सकते कि उसे दर्द ना हो, वो होगा क्योंकि शरीर पे चोट लगी है।
हम्म।
लेकिन जब बात मन की आती है तो वहाँ हमको वो चीज़ फील करनी है या नहीं करनी, वो हमारे हाथ में होती है।
हम्म।
जो हमारा मानसिक जो स्ट्रगल है, मानसिक मेंटली जो हमारी दुख है, वो हम खुद ही बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि इस रूम में हम बैठे हैं,
हम्म।
आपको ठंडा एसी पसंद है, ठंड में रहना पसंद है, और मुझे टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल रखना पसंद है।
ठीक। हम्म।
तो अब दोनों एक ही जगह बैठे, एक ही कमरे में बैठे, ये कमरा ज़्यादा ठंडा होगा मेरे लिए दुख बन जाएगा, आपके लिए सुख बन जाएगा।
हाँ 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 बिल्कुल।
चीज़ कुछ भी नहीं बदली, सिचुएशन एग्जैक्ट दोनों के लिए सेम है, लेकिन हम दोनों का इंटरेस्ट, हम दोनों की अपनी सोच, उसके कारण दुख और सुख में अंतर हो जाता है।
हम्म।
एक आदमी किसी का बहुत अच्छा दोस्त है, वही आदमी सेम पर्सन किसी दूसरे आदमी का दुश्मन है, उसको वो आंख देखा नहीं सुहाता।
हम्म। हाँ।
इसका मतलब है उस आदमी में ना सुख है ना दुख है। दुख हमारी अपनी सोच में होता है। हम बनाते हैं कि हमें क्या चीज़ पसंद है, क्या चीज़ नहीं पसंद है।
हाँ।
तो ये जो सुख और दुख है ये कहीं ना कहीं हमारे खुद की उपज होती है।
हम्म।
जो इंटरनल जो सुख दुख है, पेन नहीं, पेन हमारी नहीं है, वो तो भैया होगी ही होगी क्योंकि वो एक्सटर्नल है, वो श-, वो शरीर है।
हाँ, वो तो शरीर का है।
पर सोरोनेस मतलब आप जब दुखी होना चाहते हैं, नहीं दुखी होना चाहते, वो आपके अपने कंट्रोल में होता है। और इस दुनिया में सबसे पावरफुल आदमी वो नहीं है जिसके पास बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी है, बहुत ज़्यादा पैसा है। इस दुनिया में सबसे पावरफुल आदमी वही है जो अपने सुख दुख को कंट्रोल करना जानता है, जिसके पास ये कंट्रोल सिस्टम खुद के पास है कि कब दुखी होना है, कब सुखी होना है, ये मेरे अपने हाथ में है। क्योंकि बाहर की चीज़ों को इंसान कभी नहीं बदल सकता।
हम्म।
बाहर अब हम आशा कर रहे हैं भाई वो आदमी हमसे आकर के ऐसे ऐसे बात करे, वो नहीं करता, हो गए हम दुखी।
हम्म।
उसने तो कुछ बोला नहीं, हमने खुद ने अपने दुख को पैदा किया, हमारी उम्मीदें हमने उसको पैदा किया।
हमारी उम्मीद है। हाँ।
तो आ, इसको ख़त्म, मैं हमेशा कहती हूँ, बोल, बोलना बहुत आसान है, करना बहुत मुश्किल है।
हम्म।
जब आता है मन में तो वो चीज़ें कंट्रोल नहीं हो सकती, बट उसका रेशो तो कम किया जा सकता है। भाई आप जिस चीज़ में एक्सट्रीमली एकदम पागल हो जाते हो, दुखी हो जाते हो, उसको थोड़ा सा कम कर लीजिए।
हम्म।
जीवन को थोड़ा ईज़ से जिए, मतलब ईज़ होना चाहिए आपके आ, बोलने में, आपके खाने में।
हम्म।
कोई भी चीज़ एक्सट्रीम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जहाँ आप एक्सट्रीम गए, अति हर चीज़ की बुरी है। अति जहाँ भी आप खुशी दुख, बहुत ज़्यादा खुशी भी कहते नहीं कि ज़्यादा खुश हो गए तो रोना पड़ेगा।
हम्म। हाँ, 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 हाँ।
तो एक ऐसा लेवल चलता रहे कि हम एक लेवल पर आराम आराम से अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते रहे। Slow and steady wins the race.
hmm. हाँ।
तो धीरे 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 जो चलेगा, बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करोगे लाइफ को, बहुत ज़्यादा सुख के पीछे भी भागोगे तो भी सुख नहीं मिलेगा। ये वही वाली बात है जैसे वो नहीं होता रेगिस्तान में वो आ, सड़क पे ऐसा फील होता है कि पानी भरा हुआ है, मिराज इफेक्ट।
मिराज इफेक्ट। हाँ, हाँ, हाँ।
तो जैसे वो दिखता पानी, और जैसे आप उसके पास जाते हो और दूर भागता जाता है, और दूर भागता जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जितना आप सामने सुख को देख रहे हो कि वहाँ से सुख मिलेगा, आप जैसे उसके करीब जाओगे ना आपको समझ आ जाएगा ये तो सुख था ही नहीं।
हम्म।
जैसे आज की डेट में आप किसी बहुत पैसे वाले को देखते हो, आपको क्या लग, इतना पैसे वाला बन जाऊं बस फिर लाइफ सेट है, फिर सुखी हूँ।
हाँ, हाँ।
लेकिन उस पर जब आप पहुँच जाते हो तो वहाँ जा कर के भी आपको कुछ नहीं मिलता। वहाँ जाके भी आप फिर उसी दुख को फील करते हो।
हम्म।
एक दोहा है, कथाओं में हम बोलते कि दीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी।
हम्म। हाँ।
मतलब आदमी हर अपने से ऊपर को देख देख के सोच रहा है ये सुखी है, नहीं नहीं ये सुखी है।
हम्म।
तो दीन कहे धनवान सुखी, धनवान कहे सुख राजा को भारी, राजा कहे महाराजा सुखी, महाराजा कहे सुख इंद्र को भारी, इंद्र कहे चतुरानन सुखी, चतुरानन मतलब ब्रह्मा, इंद्र कहे चतुरानन सुखी, चतुरानन कहे सुख विष्णु को भारी, पर तुलसीदास विचार कहे भजन बिना सब जगत दुखारी।
मान सुखी राजा को भारी। हम्म। हम्म। हाँ। वाह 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 वाह।
तुलसीदास जी की ये पंक्ति है कि तुम कितना भी ऊपर बढ़ जाओ, पर अगर तुम्हारे जीवन में भजन नहीं है, सच्चाई नहीं है, सत्यता नहीं है, तुम दुखी रहोगे।
हाँ हाँ। हम्म।
ये देखते रहो उसका ये उसका वो, वो करते करते कभी सुखी नहीं हो पाओगे। जो दिया है भगवान ने बहुतों से अच्छा दिया है, लाखों से अच्छा दिया है। कहते हैं ना कि एक नए महंगे ब्रांड के जूतों की आप तब तक ही शिकायत करते हो जब तक कोई ऐसा आदमी नहीं देख लेते जिसके पैर ही नहीं है।
हम्म।
उनको भी तो देखो ना, हमेशा वो क्यों देखते हो कि भाई आपसे ऊपर वालों के पास क्या, आपसे हज़ारों नीचे वालों के पास क्या नहीं है। वो देखोगे तो अपने आप सुखी हो जाओगे, ऊपर वालों को देखोगे दुखी हो जाओगे।
हम्म।
तो ये सुख और दुख आपकी अपनी सोच और अपनी मेंटलिटी पर निर्भर करता है।
वाह। अभी जैसे जो आपने सुख और दुख के बारे में बताया वो कहीं ना कहीं मन के कंट्रोल करने पे निर्भर करता है। तो जब मैं श्रीमद् भगवत गीता पढ़ रहा था तो उसमें श्री कृष्ण बताते हैं कि आ, शरीर हमारे रथ के समान है और आत्मा उसमें सवार रथ का स्वामी है।
जी। सारथी, हाँ।
सारथी सारथी मन है और इंद्रियां जो है वो उसके घोड़े हैं।
हम्म।
तो अगर अगर आत्मा मन को कंट्रोल कर सके तो ये रथ आपको परमात्मा के पास लेके जाएगा।
जी।
लेकिन बात यह है कि ये जो पांच घोड़े हैं और उसके साथ जो सारथी मन है, इसको कंट्रोल में कैसे लाएं जिससे कि सुख और दुख, जैसे आपने बताया कि अगर अति नहीं करेंगे, जैसे वो आप वो है ना कि अति का भला ना बरसना, अति की भली ना सूख, तो वो वाला जैसे कंट्रोल में अगर हम रहें तो सबसे सही रहेगा।
हम्म।
लेकिन वो मन को कंट्रोल में कैसे लेके आ पाए?
देखिए, मन के कंट्रोल करने के दो तीन ऑप्शन है, आपको जो अच्छा लगे आप वो चुन सकते हैं। जैसे बहुत सारे लोगों को मेडिटेशन पसंद है, हर एक को अपनी डे टू डे की जो लाइफ है उसमें कुछ ना कुछ एक्टिविटी जो आपको मेंटली सपोर्ट करती है वो करनी चाहिए।
हम्म।
अगर आप मेडिटेशन में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप ध्यान करिए, थोड़ा सुबह उठ के मेडिटेशन करिए।
हम्म।
किसी आदमी को इंटरेस्ट है संगीत में तो थोड़ा सा आप संगीत सुनिए, म्यूज़िक सुनिए, क्लासिकल म्यूज़िक सुनिए, सूदिंग म्यूज़िक सुनिए।
आ, मेरी बात करें तो मैं जिस संप्रदाय से हूँ वहाँ नाम जाप का बहुत महत्व है। यानी आप सुबह उठ करके थोड़ा सा भगवान का नाम लीजिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
राम हरे राम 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 हरे हरे।
तो ये जो मन क्या एक मशीन है, जैसे हर टाइम मशीन को ऑयलिंग चाहिए होती है टाइम टू टाइम, अदरवाइज उसमें जंग लग जाएगा।
हम्म।
तो मन में यही हो रहा है आजकल, ये depression क्या जंग लग गया, Anxiety क्या जंग लग गया, क्योंकि ऑयलिंग नहीं हो रही, क्योंकि आप भगवान का नाम नहीं ले रहे, आप ध्यान नहीं कर रहे।
हम्म।
तो अगर आप जब तक वो नहीं करेंगे आप अपने माइंड से ओवरकम नहीं कर पाएंगे। तो ये एक्टिविटी हमेशा करनी पड़ेगी। क्यों कहते हैं घर के बड़े माँ बाप, बुजुर्ग या गुरु कि भाई सुबह उठ के सबको थोड़ी देर भगवान का ध्यान करना चाहिए, सुबह उठ के भगवान का नाम लो फिर दिन की शुरुआत करो, क्योंकि वो मॉर्निंग की ऑयलिंग है।
हाँ।
जैसे शरीर दो भागों में बटा है, बहुत सिंपल बात में कहूँ तो हार्डवेयर सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर है ये शरीर, इस हार्डवेयर की हम रोज़ सफाई करते हैं, नहाते हैं, ब्रश करते हैं, ये हो गई हमारे हार्डवेयर की सफाई।
हम्म।
पर एक है सॉफ्टवेयर, हमारा मन, हमारा चित्त, हमारी बुद्धि, हमारी इंद्री, उसकी हम सफाई नहीं करते, वो डेली करनी ज़रूरी है।
आहा। वाह, कितने खूबसूरत तरीके से समझा दिया आपने इसको।
वो जब तक आप मन को डेली साफ नहीं करेंगे, मन को भी रोज़ नहलाना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
शरीर को नहला रहे हो, मन को नहलाया जाएगा भगवान के नाम से, पूजा से। जब आप सुबह उठ करके दिन की शुरुआत अच्छी तरीके से करते हो, पहली बात तो ये जो सुबह उठते ही जो जिनका फ़ोन सिस्टम चालू हो जाता है, ये आ, मुझे लगता है आपकी निराशा का सबसे मेन रीज़न है। क्यों? क्योंकि आप मॉर्निंग में ही दिमाग को क्या दे रहे हो? कचरा, सारी गंदगी, जितनी भी नेगेटिविटी है वो सुबह उठती ही आपके माइंड में स्टोर हो रही है।
हम्म।
अ, जैसे बहुत सारे लोग को सुबह सुबह न्यूज़पेपर पढ़ने की बहुत आदत होती है, ये भी नेगेटिविटी दे रहे हो आप।
हम्म। सबसे ज्यादा दुख न्यूज़पेपर में ही पता लगता है आपको।
न्यूज़पेपर में ये मर्डर हो गया, ये मार दिया, ये वैसा हो गया, तो क्या जा रहा है?
हाँ।
आपको लगता है खाना, इस खाना जो आपके जीभ से जा रहा है वही आपकी बॉडी में लग रहा है? नहीं, जो विचार जा रहे हैं वो भी आपके मन पे डायरेक्ट इफेक्ट करते हैं। तो मॉर्निंग का रूटीन सबको सुधारना चाहिए। मॉर्निंग का थोड़ा सा टाइम पॉजिटिव चीज़ों में दीजिए, तो आप धीरे धीरे इंद्रियों पर, मन पर थोड़ा सा कंट्रोल कर पाएंगे।
हम्म।
और उसमें सबसे ज़रूरी, अगर आप ध्यान नहीं कर पाते इट्स ओके, आप तप नहीं कर पाते कोई बात नहीं, पर एक चीज़ बहुत सिंपल है, मैं हमेशा कहती हूँ, भगवान का नाम लेते रहो।
हम्म। हाँ।
हरे कृष्ण जाप, जिसके पास गुरु है गुरु मंत्र का जाप करो, जिनके पास नहीं है तो वो हरे कृष्ण महामंत्र का जाप कर सकते हैं। और इसके करने से आप कोई भी चीज़ एक्सट्रीम वाली जो होती है उससे बच जाओगे। मैं ये नहीं कहूँगी कि ये नाम लेने वाले आ, बिल्कुल भी इनके भीतर इमोशंस ख़त्म हो जाते हैं या इनसे विजय प्राप्त कर लेते, ऐसा नहीं है। सबके भीतर नाम जाप करते उनके भीतर भी गुस्सा होता है, क्रोध आता है, पर वो इतने बड़े लेवल पे नहीं आता कि भाई कंट्रोलेबल ना हो, कंट्रोल किया जा सकता है।
हाँ।
तो ध्यान करें या नाम जाप करें, इससे आप मन को थोड़ा सा कंट्रोल में कर सकते
हम्म, ये जैसे नाम जाप तो समझ में आता है, ध्यान के साथ दिक्कत यह है कि जैसे आंखें बंद करी तो उसके बाद स्टेप करना क्या है।
हैं। जी
मैं कोशिश कर रहा हूँ अभी दो ढाई साल से, तो कभी होता है कि हाँ दिमाग शांत हो गया, ध्यान में लगा, कभी ढेर सारे विचार आने लग गए, कभी जो सबसे ज़रूरी काम है जो मुझे तीन हफ्ते में याद नहीं आया वो ऐसा लगता है कि एकदम आंखें बंद करके यही तो करना था, जल्दी आंखें खोलो और वो काम पे लग जाओ, चाहे फिर मैं तीन हफ्ते तक ना करूँ।
अभी है। <laughs>
लेकिन जब भी आंखें बंद होती है तो दिमाग पचास आंखें खोलने के बहाने ढूंढने लगता है। तो ध्यान आखिर लगाया कैसे जाए? आप कैसे लगाते हो ध्यान? क्या चल रहा होता है दिमाग में?
नहीं, मैंने कहा जिसका जिसमें इंटरेस्ट हो, मेरा ध्यान में इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए मैं करती भी नहीं हूँ।
हाँ। ओह!
चिंतन हम ज़रूर करते, ध्यान और चिंतन में फ़र्क होता है। ध्यान तो जैसे आदमी कहते भाई कोई बिंदु को सोचिए, ये सोचिए, मुझे भी नहीं पता क्योंकि मैंने कभी किया नहीं।
हुँ। हाँ, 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 बड़ा
चिंतन हम ज़रूर करते, जैसे जैसे कृष्ण लीला है, कोई भी एक लीला ली हमने कि आज कृष्ण गिरिराज जी धारण कर रहे हैं, तो उसके बारे में हम सोचते सोचते अब ये हो रहा है वो हो रहा है, माला जाप करते रहते हैं। ये थोड़ा चिंतन हो जाता है, मन एक एक जगह रुक भी जाता है और हमारा नाम जाप भी हो जाता है।
हाँ, हाँ।
बात रही ध्यान की, मेडिटेशन की, जो कर पाते हैं प्रणाम है उनको, बट कलयुग में ध्यान आसान नहीं है, बहुत मुश्किल काम है।
<laughs> हाँ, हाँ।
क्यों? क्योंकि कितना भी जैसा आपने कहा कोशिश करो, सारी सारी कमियां उसी समय याद आती हैं, जीवन की हर चीज़ उसी टाइम याद आती है।
हुँ,
तो अगर कोई नहीं भी ध्यान कर पाता है तो सबसे अच्छा सॉल्यूशन है हरि नाम जाप।
हुँ।
क्योंकि हमारे चार युग डिवाइड हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग। तो ध्यान जो है वो सतयुग के लिए बना है, भगवान को पाने का एक रास्ता सतयुग में ध्यान है, त्रेता में यज्ञ है और द्वापर में अर्चना है, मतलब पूजा भगवान की, और कलयुग में हरि नाम।
हाँ।
कलयुग केवल नाम अधारा, सुमिर सुमिर नर उतर ही पारा। तो मुझे ध्यान का ज़्यादा नॉलेज नहीं है क्योंकि मेरा उसमें इंटरेस्ट नहीं है, ना मैं करती हूँ, तो उस विषय में मुझे ज़्यादा बोलना भी ठीक नहीं है जो मुझे नॉलेज ही ना हो।
हाँ।
बट इतना कहूँगी कि ध्यान जिनका नहीं भी लग पा रहा है तो कोई बात नहीं, इट्स ओके. भगवान ने कलयुग में कहा कि मैंने एक छूट दे रखी है, तुम्हारा मन कहीं भी हो पर तुम बस कृष्ण कृष्ण बोलते रहो, राधा नाम बोलते रहो, तो तुमको उसका फल मिलेगा और अपने आप तुम्हें मेरी प्राप्ति भी होगी और तुम्हारा मन भी जो है वो वश में रहेगा।
हुँ, हाँ।
तो मेरा सब्जेक्ट है नाम जप, नॉट मेडिटेशन।
वाह! हुँ, ठीक है।
<laughs> चिंतन।
और चिंतन, जैसे कि जैसे अभी आपने जब मैंने आपसे पूछा कि श्री कृष्ण ने सुदर्शन क्यों उठाया था, तो जब आपने समझाया तो आपने इतनी गहराई में समझाया कि वहाँ पे हो क्या रहा है, कि अर्जुन को क्या खून कहाँ कहाँ से निकल रहा है, उनका कवच टूट गया है, ठीक है, रथ का उन्होंने पहिया बनाया, पहिए का चक्र बनाया उन्होंने।
हाँ जी।
तो जब आप ये बता रहे थे तो मैं इमेजिन कर पा रहा था। तो वो अब मेरे को समझ में आया कि ये जो आप इतनी गहराई से कहानी को पूरा समझा पाती हैं, वो इस वजह से आता है कि आप चिंतन करती हैं, जैसे आपने अभी बताया, तो उससे वो दृश्य आपके दिमाग में बहुत क्लियर हो जाता है।
जी। जी। हमारे ब्रज में एक बहुत अच्छे बाबा थे, महापुरुष। बाबा क्या वैसे तो गृहस्थी थे, पर पूरा ब्रज जानता उनको, भक्ति मार्ग से जो जुड़े, हनुमान प्रसाद पोद्दार जी, भाई श्री उनको बोलते, जिन्होंने गीता प्रेस शुरू करी।
हम्म। अच्छा।
तो वो बहुत भगवान के प्रेमी थे, आ, सेठ थे, गृहस्थी थे, पर बहुत भजन करते थे।
हम्म।
तो उनकी एक लाइन मुझे याद आती है, जो आपने चिंतन वाली बात कही ना, उन्होंने कहा जो भगवान है कृष्ण, उनको भजने वालों के लिए सबसे इजी ध्यान चिंतन वो इसलिए है, वो अगर दो घंटे श्री यमुना जी का भी ध्यान करना चाहे ना, तो दो घंटे यमुना जी पे ही एकदम सेंटर में केंद्र कर सकते। कैसे? यमुना जी में कमल के फूल खिले हैं, फिर यमुना जी के चारों ओर मोर घूम रहे हैं, यमुना जी के चारों ओर हिरन है, पुष्प जो कमल हैं उन पर छोटी छोटी पानी की बिंदु झलकी हुई हैं, उस पर श्री कृष्ण बांसुरी बजा रहे हैं, सुंदर हवा चल रही है। तो उन्होंने ये बताया कि चिंतन कृष्ण भक्तों के लिए तो इतना आसान है कि एक घंटा आपको कोई ये भी कह दे ना कि बस कृष्ण के पीताम्बर और श्रृंगार के बारे में सोचो, तो एक घंटा तो आप वही सोच सकते हो, आज क्या पहना है, आज क्या रंग है।
वाह। हम्म।
तो ये चिंतन तो सबको करना जरूरी है। जब आप चिंतन करने लग जाओ, आप मंदिर गए, आपने फटाफट से मंदिर जाके एक तो भगवान के सामने गए, जाके आंख बंद करी, हाथ जोड़ लिए और दो चार जो अपनी मांगों की लिस्ट थी वो मांग ली और निकल गए।
वाह। हम्म। हाँ, और एक कमीशन दे दी आपने वहां पे दान पेटी में कि अब तो
कमी <laughs> नहीं, मैं कमीशन नहीं बोलूँगी, मेरे लिए भारी पड़ जाएगा, लोग मुझे पकड़ लेंगे।
<laughs> सॉरी, ठीक है, मैं वापस लेता। हाँ, मतलब जब वो इंसान का विचार वैसा चल रहा है ना, जो वैसे करके आ रहा है।
हाँ जी जी जी। तो अब क्या हुआ, आप गए, आप गए क्यों थे कि आप भगवान का दर्शन करें, आप भगवान को देखे।
हम्म।
आपने देखा तो है ही नहीं, आप बस आंख बंद करके जो मांगना होता मांग के निकल जाते हो। ये थोड़ी ना दर्शन होता है। दर्शन ऐसा होना चाहिए आपको एक एक भगवान ने कहाँ क्या पहना है, नाक में क्या है, कान में क्या है, कौन सा रंग पहना है।
हम्म।
आधे लोग जो मंदिर से आते हैं, आप उनसे ये पूछ लो कृष्ण ने आज, ठाकुर जी ने आज कौन सा रंग पहना था, नहीं बता पाएंगे, क्योंकि वो दर्शन करने गए नहीं थे, वो मांगने जाते।
बिल्कुल।
वो देखने गए थे।
दर्शन करने <laughs> देखने गए थे, दर्शन नहीं किया। तो जब आप ऐसे दर्शन करने लग जाते हो तो चिंतन शुरू हो जाता। फिर जो हम शिकायत करते हैं ना, मंदिर में ज़्यादा टाइम नहीं मिलता हमको, बिहारी जी गए दर्शन का ज़्यादा समय धक्के दे के निकाल दे, कोई बात नहीं, एक बार दर्शन कर लो, एक मिनट आधा मिनट भी मिला, ऊपर से नीचे तक देखो, फिर मंदिर से बाहर आके कोई एकांत वाली जगह पकड़ लो, कोना, वहाँ बैठ जाओ और फिर आप एक घंटा बैठ के दर्शन करो ना, कौन आपको रोक रहा है। अब जो आप देख के आए उसका दर्शन करो, उसकी एक एक चीज़ को देखो, चरणों को देखो, आँखों को देखो, मुस्कुराहट देखो, तब जा कर के आपको असली दर्शन का मज़ा आएगा। यही चिंतन है।
वाह। अभी जैसे जितने मेरे दोस्त मुझे मिलते हैं और जब हम लोग कभी भी ध्यान लगाने के बारे में बात करते हैं तो सबने मुझसे यही कहा, एक बहुत कॉमन चीज़ कि यार जब भी हम ध्यान लगाने बैठते हैं दिमाग चारों ओर दौड़ने लगता है। अभी आपने एक तरीका बताया कि बहुत बढ़िया आपका दिमाग दौड़ रहा है, तो उसको बस डायरेक्शन दे दो किस तरफ दौड़ना है, और जहां आपने उसको डायरेक्शन दे दी तो बस जो आपका पर्पस था मन में शांति, ईश्वर के निकट पहुंचने का रास्ता ढूंढना, वो मिलता जा रहा है।
जी। जी, वो मिल जाएगा।
वाह वाह देवी जी वाह।
<laughs>
तो जैसे धर्म की अगर मैं व्याख्या समझने की कोशिश करूं तो अ, जैसे श्रीमद् भगवत गीता में ही मैंने पढ़ा था जब श्री कृष्ण अर्जुन को समझा रहे थे कि धर्म जो होता है वो व्यक्तिगत होता है, सामाजिक नहीं होता। अभी जो ज़्यादातर लोगों के दिमाग में जो धर्म की डेफिनेशन है वो काफ़ी सामाजिक है। तो एक धर्म की व्याख्या आपकी नज़र में क्या है?
हम्म। धर्म व्यक्तिगत ही होता है।
हम्म,
शुरुआत एक व्यक्ति से होती है, क्योंकि समाज क्या है, समाज बनता है व्यक्तियों के समूह से।
हम्म, हम्म,
तो अगर आप ये भी कहते हैं कि धर्म सामाजिक है तो भी गलत नहीं है, वो भी गलत व्याख्या नहीं है, क्योंकि व्यक्तिगत लोगों का समूह समाज बना, और जब हर व्यक्ति धार्मिक बन जाएगा तो अपने आप धर्म सामाजिक भी बन गया, समाज में उसकी स्थापना हो गई।
हम्म, हाँ, हाँ,
जैसे हम कथा करते हैं,
हम्म,
हजारों लाखों लोग आते, अब उसमें जो भी लोग आ रहे हैं वो धार्मिक हैं, उनके जीवन में धर्म है, तभी वो उस प्रांगण तक, कथा तक आ रहे, नहीं तो वो भी शायद किसी पार्टी क्लब में जा रहे होते।
हम्म,
तो अब जब उन लोगों का समूह हो गया, वो सब लोग कलेक्ट होकर के एकदम से भागवत के पंडाल में आके बैठ गए, अब वो एक सामाजिक धर्म का रूप ले लेता है कि वहाँ हजारों लोग बैठे भगवान की बातें कर रहे हैं, धर्म की बातें कर रहे हैं, अब वो सामाजिक बन गया।
हम्म, हम्म,
लेकिन सामाजिक बनने के लिए पहले आपको व्यक्तिगत धर्म से जुड़ना पड़ेगा। हम उल्टा करते हैं, हम सामाजिक से शुरू करते हैं फिर व्यक्ति, लेकिन हमको व्यक्तिगत से पर्सनली पहले अपने आप से शुरू करो।
हाँ, सामाजिक से जुड़ते हैं और फिर व्यक्तिगत तक पहुंच। हाँ,
अपने आप से आप कैसे धर्म से जुड़ पाओगे। और धर्म, पूजा पाठ, रीति रिवाज, नियम कानून, ये सब एक धर्म का पार्ट है, धर्म नहीं है।
हम्म। हाँ।
पार्ट ज़रूर है, ऐसा हम इसको नकार नहीं सकते कि ये धर्म का हिस्सा हिस्सा है बस, धर्म ही है ऐसा नहीं है।
हाँ।
धर्म ये भी हो सकता है कि कोई आदमी ऐसा भी है कि शायद उसको एक घंटे पूजा करने का टाइम नहीं है, उसको हर रोज़ शायद मंदिर जाने का समय नहीं है, लेकिन वो मन से जान चुका है कि मेरा जन्म क्यों हुआ है, मेरा अस्तित्व क्या है, मैं कौन हूँ।
हम्म। हम्म।
पहले धार्मिक बनने के लिए तो आपको सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन पता होना चाहिए।
हाँ।
भाई कौन है आप? मैं चित्रलेखा हूँ। नहीं, वो आपकी टेम्परेरी आईडी है,
वो तो नाम तो आपको दिया था जन्म के समय।
दिया गया है और जन्म के बाद बदल जाएगा। मतलब नेक्स्ट जन्म आते ही जीवन की जो यात्रा है, मैंने कहीं पढ़ा था, बहुत अलग है। आदमी जब जन्म लेता है श्वासें होती हैं पर नाम नहीं होता, और जब मरता है तो नाम होता है पर सांसें नहीं होती।
हम्म। सांसें नहीं होती। वाह।
और इस सांस और नाम के बीच की जो यात्रा है वही जीवन है।
वाह वाह वाह।
उस सांस और मरण की यात्रा को जिसने समझ लिया उसने अपना परिचय पहचान लिया कि कौन हूँ मैं। और ये आंसर आपको न गूगल दे सकता है, ना कोई इंटरनेट दे सकता है, ये आपको खोजना पड़ता है, ये आपको अपने धार्मिक ग्रंथों को पढ़ना पड़ता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
भगवत गीता को पढ़ो, कृष्ण को यही समझाया है, कृष्ण ने यही समझाया है अर्जुन को कि तू है कौन। तू समझ रहा है तू पितामह का शिष्य है, तू समझ रहा है दुर्योधन का भाई है, नहीं, तू ये सब नहीं है, तू जीव है, ईश्वर का अंश है।
हम्म। हाँ।
ममैवांश जीव लोके जीवभूत सनातन, तू मेरा अंश है, और तू अगर मेरा अंश है तो तुझ में शक्ति है न्याय और अन्याय, अन्याय के खिलाफ लड़ने की।
हाँ। हम्म।
तू क्षत्रिय है, डर के बैठ मत जा कि मैं नहीं लड़ूंगा, मेरे सामने मेरे अपने हैं।
हाँ।
भगवान कह रहे लड़। जहां हम ये सोचते हैं कि शायद भगवान तो युद्ध करने के लिए मना करेंगे, अहिंसा, पर भगवान यहाँ अर्जुन को कह रहे तू क्षत्रिय है, अपना धर्म क्यों भूल रहा है और डर क्यों रहा है, मैं तेरे साथ हूँ।
हम्म, अहिंसा की शिक्षा देंगे। हम्म। हम्म।
तो वो जो श्री कृष्ण यहाँ पर समझा रहे हैं वो धर्म की स्थापना कर रहे हैं। धर्म संस्था, संस्था के लिए ठाकुर जी आते हैं युग युग में, और समय को बदलने के लिए, धर्म की स्थापना के लिए भगवान अवतार लेते हैं।
हम्म। पनाह।
तो कृष्ण ने वो सिखा दिया। तो ये जो पहचान है कि मैं कौन हूँ, इसको जानिए।
हाँ।
ये जानना ही धर्म है। ये जब आप जान लोगे आप धार्मिक बन जाओगे। मुझे आपको कहना नहीं पड़ेगा कि वही माला लेके भजन करो, आप शुरू कर दोगे।
हाँ।
क्यों? क्योंकि आपको पता है मरने के बाद वहाँ जाना है और वहाँ जाके हिसाब देना है मुझे।
हाँ, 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 हाँ। हाँ।
तो अपने आप भजन चालू हो जाएगा, नाम जप चालू हो जाएगा।
हम्म।
तो ये जानना मुझे लगता है धर्म को जानना है। बाकी सब चीज़ें धर्म का हिस्सा है। जैसे मैं भी चंदन लगाती हूँ, कंठी पहनती हूँ, या हम पूजा पाठ करते हैं, तो ये सारी चीज़ें धर्म के एक छोटे-छोटे हिस्से हैं।
हम्म।
ये हमें थोड़ा मोड़ती है, डाइवर्ट करती है।
हम्म।
जैसे क्या खा रहे हो, क्या पहन रहे हो, वो सारे आपके जीवन में इम्पैक्ट होता है। तो इन हिस्सों को निभाते रहो, पर मूल धर्म जानो, मेरा और भगवान का रिश्ता क्या है।
हाँ।
इस संबंध को जान लोगे तो आप धार्मिक हो।
वाह। वाह, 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 वाह। आपने धर्म बहुत, धर्म के बारे में बहुत अच्छे से समझा दिया। और एक चीज़ जो मैं बहुत अच्छे से समझा कि इन धर्म को समझने के लिए सबसे पहले इंसान का खुद को समझना ज़रूरी है, जिसके लिए आपने एक तरीका बताया कि एक तो जो हमारे ग्रंथ लिखे गए हैं, जैसे श्रीमद् भगवद गीता लिखी गई है, इसको पढ़ो जिससे इंसान खुद को समझ सके।
जी। हम्म।
और साथ में मुझे लगता है एकांतवास भी एक चीज़ होगी कि आप अकेले बैठ के मनन करो जो आपने पढ़ा है, उसको समझने की कोशिश करो ताकि आपको सच में समझ में आ सके कि आप कौन हो।
बिल्कुल। हाँ, टाइम दो अपने आप को।
हम्म।
आप जितना अकेले में समय देंगे, अपने आप पे वर्क करेंगे, अपने आप को पॉलिश करेंगे, तो ऑटोमेटिकली आप खुद को समझ पाएंगे। और खुद को समझना मतलब भगवान को या धर्म को समझना।
हाँ, हाँ। आपने क्या समझा अपने बारे में जब आप, मतलब क्या आपको अपने बारे में समझ में आया?
देखिए, मुझे तो लगता है मैंने शास्त्रों को पढ़ के इतना ही जाना है कि आ, भगवान ने कह दिया, मतलब हमारा और भगवान का रिलेशन या हम कौन हैं, उसको भगवान ने पहले ही स्पष्ट बता दिया है कि ईश्वर अंश जीव अविनाशी।
हम्म।
हम जो जीव हैं हम भगवान से कनेक्टेड हैं। अब मान लीजिए हमारे लाइफ का एक पार्ट हमारे पास है, दूसरा पार्ट नहीं है, तो जो मिसिंग वाला पार्ट है उसको खोजने के लिए हमारे दिल का ये हिस्सा तड़पता है।
हम्म।
मतलब जैसे भगवान से हम दूर हैं, तो ये जो हमारा मन है ये बेचैन है।
हाँ।
हमको लगता है ये बेचैनी किस चीज़ की है कि शायद पैसे की है।
हम्म।
पैसा मिल गया, बेचैनी ख़त्म नहीं हुई। आपको लगा नहीं अच्छी गाड़ी चाहिए तब बेचैनी ख़त्म होगी, वो भी मिली तब भी ख़त्म नहीं हुआ।
हम्म।
आपको लगा नहीं नाम होना चाहिए, नाम भी हो गया तब भी बेचैनी ख़त्म नहीं। क्यों? क्योंकि ये बेचैनी है आत्मा को परमात्मा से मिलने की। ये हम भूल जाते हैं, इसीलिए तो आदमी की बेचैनी कभी ख़त्म नहीं होती।
हम्म।
हमेशा क्यों एकदम वो परेशान रहता है, जबकि सब कुछ है उसके पास, छत है, मकान है, घर है, पर जो एक आत्मा मांगती है, आत्मा की अपनी एक डिमांड है कि मुझे परमात्मा के पास जाना है, वो आत्मा खींचती है, मन खींचता है बाहर की ओर, आत्मा खींचती है परमात्मा की ओर।
हाँ। हाँ।
पर हम मन की तो डिज़ायर्स पूरी करते हैं जो मन मांगता है, आत्मा की डिज़ायर्स पूरी नहीं करते, भगवान को याद नहीं करते, भजन नहीं करते। इसके कारण फिर आत्मा तड़पती है और आदमी रीज़न नहीं पता उसे क्यों बेचैन है, और उसकी बेचैनी का कारण भगवान ही है।
हम्म।
तो ये रिश्ता है, ये संबंध है जीव के और भगवान के बीच में। तो इस संबंध को पहचान लोगे तो मैंने जो शास्त्रों में पढ़ा कि हम भगवान के दास हैं, वो हमारे स्वामी हैं, त्वमेव माता च पिता त्वमेव, सब कुछ है, मतलब एक रिश्ता नहीं उनसे, हर रिश्ते हैं।
हाँ। त्वमेव। हम्म।
तो जो भी मुझे अपने जीवन के बारे में समझ आया, मैं ये तो नहीं कहूँगी मैं मिट गई है, मैं तो है अभी भी भीतर, पर इतना ज़रूरी है अगर मैं हूँ भी तो उनका हूँ।
हम्म। हाँ।
मेरे जीवन में अच्छा हो रहा है तो भी उन वो कर रहे हैं, जीवन में बुरा हो रहा है तो भी वो कर रहे हैं, उनकी मर्जी में मेरी मर्जी है। जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए, महलों में राखे चाहे झोपड़ी में वास दे, धन्यवाद निर्विवाद राम राम कहिए।
ताही विधि रही है। वाह।
तो ये मेरे जीवन का एक मूल मंत्र है कि अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में है, हार तुम्हारे हाथों में।
मुझ में तुझ में एक फर्क, मैं नर हूँ तुम हो नारायण, मैं हूँ संसार के हाथों में, संसार तुम्हारे।
तू नारायण। जी। तो ये पहचाना, मुझे लगता है ये मेरा रिश्ता है और यही पहचाना है जितनी भी मेरी अभी तक की लाइफ की जर्नी रही है।
वाह। तो जो आत्मा की सारी बेचैनी है वो परमात्मा से मिलन की है।
जी।
और जैसे आप अभी कह रहे थे, जब धर्म की आप व्याख्या दे रहे थे कि जब आप खुद को समझ लोगे तो आप खुद ही नाम जप करने लग जाओगे, आपके हाथ में खुद ही माला आ जाएगी, किसी को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आत्मा को परमात्मा के पास जाना है, फिर आप ढूंढते हो कि वो रास्ता कौन सा है।
जी। रास्ता कौन सा है, बिल्कुल।
हाँ, तो आज की डेट में जो, अ, जितने, जितने लोग आज डिप्रेस्ड हैं, जितना depression से एंजाइटी से आज गुजर रहे हैं, ऐतिहासिक दौर पर कभी ऐसा सुनने में नहीं आया। उसका एक कारण ये हो सकता है कि पहले ये डिटेक्ट नहीं होता था, लेकिन आज एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
हम्म।
तो क्या हम ये कह सकते हैं कि, अ, आ, ये जो प्रॉब्लम है, ये depression का प्रॉब्लम है, वो इसलिए है कि हम आत्मा को नहीं समझ पा रहे हैं, मन की व्याकुलता को नहीं समझ पा रहे हैं?
बिल्कुल, रूट कॉज तो यही है कि जैसा मैंने कहा, हम बाकी सब चीज़ें पूरी कर रहे हैं,
हम्म।
बॉडी की मांग, आ, हमारी फाइनेंशियली मांग जो है हम पूरी कर रहे हैं, आत्मा की नहीं कर रहे। हमें लगता है कि हमारी जो बाहरी चीज़ें हैं उनको हम पालेंगे तो उससे हमें सेटिस्फेक्शन मिलेगा।
हाँ।
एक जो depression का मुझे एक बहुत बड़ा कारण लगता है कि आज का जो इंसान है उसको इस सोशल मीडिया ने और इंटरनेट ने ऐसा बना दिया है कि उसको इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन की एक बीमारी लग चुकी है।
हम्म।
मतलब उसको हर चीज़ तुरंत चाहिए, अभी की अभी चाहिए।
आ।
जैसे वीडियो पोस्ट करी तो सारे लाइक्स और सारे व्यूज़ मिल जाए, वो करते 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 लाइफ में भी वो वैसा ही बन गया है।
<laughs>
उसे जो चाहिए तुरंत चाहिए, नहीं मिलेगी तो अपना पेशेंस खो देगा। और अगर कोई चाहता है कि ये depression, Anxiety इन रोगों से दूर रहे, इन बीमारियों से दूर रहे, तो पेशेंस का होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म, हम्म।
पेशेंस नहीं होगा तो आप खुद ही चीज़ को लेके दुखी हो जाए। गाड़ी चाहिए, नहीं मिली, पेशेंस नहीं है तो डिप्रेस्ड हो जाओगे। लोग छोटी छोटी चीज़ में हो जाते हैं, एक प्रोडक्ट को लेके depression में चले जाते हैं, स्कूल के मार्क्स को लेके बच्चे depression में जा रहे हैं, मन चाह रिश्ता नहीं मिला, ये हो गया, ब्रेकअप हो गए, इसके लिए लोग depression में चले जा रहे हैं।
हाँ।
तो क्या हुआ, मतलब हमारे भीतर, खुद के भीतर धैर्य नहीं है। और आ, किसी ने बहुत सुंदर बात कही कि पेशेंस इज़ योर पावर।
हाँ।
आदमी बाहर से पावरफुल बन जाएगा नहीं, जब तक भीतर से आप पेशेंट नहीं बनेंगे, जब तक आप धैर्यवान नहीं बनेंगे, आप पावरफुल नहीं बन सकते। आपको पता होना चाहिए, आ, मिला तो उसकी कृपा और नहीं मिला तो उसकी इच्छा।
हम्म।
ये दो चीज़ अपनी लाइफ में मंत्र बना के रख लीजिए कि मिल रहा है तो उसकी कृपा है, नहीं मिल रहा तो भी उसकी इच्छा है।
हम्म। हम्म।
मतलब अगर वो कोई चीज़ नहीं भी दे रहा ना, तो इसका मतलब है कि आपका उसमें बहुत बड़ा कोई हित छुपा है। मैंने एक बहुत अच्छी लाइन कहीं पढ़ी थी कि जो आप चाहते हो भगवान वो नहीं देते, जिसमें आपका हित होता है भगवान वो देते।
हाँ। हम्म।
कड़वी दवाई माँ पिलाती है क्योंकि उसे पता है रोग ठीक होगा।
हाँ।
तो अगर कोई चीज़ नहीं मिल रही है ना, तो बस ये लाइन याद रखो कि ये कड़वी दवाई है जो भगवान आपको दे रहे हैं, इसमें डिप्रेस्ड होने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ।
खुश होइए कि मतलब भगवान आपको कहीं ना कहीं बचा रहे हैं। शायद आप इस रिश्ते में पड़ जाते, फॉर एन एग्जाम्पल मैं रिश्ते की बात करूँ, अगर आप इस रिश्ते में पड़ जाते, आपकी कोई शादी हो जाती, तो शायद हो सकता आगे चल कर के आप दोनों की जो भविष्य, जो फ्यूचर, वो ख़राब होता।
हम्म। हम्म।
तो भगवान ने आपको कहीं ना कहीं बचा लिया। तो ये पहले तो भगवान पे, उसके हर डिसीज़न पे भरोसा होना चाहिए कि अगर वो कर रहा है तो मुझसे ज़्यादा समझदार है, तो वो अच्छा ही कर रहा होगा।
हम्म।
तो ये जब एक धैर्य वाली जो एक गुण है, ये आदमी को सीखना पड़ेगा, खासकर आज के युवाओं को। किसी भी चीज़ को लेके एकदम से पागल मत हो जाइए, पाना है पाना है पाना, नहीं मिला तो ब्रेक, हार्ट ब्रेक, दिमाग में टेंशन, दिमाग में परेशानियाँ।
हाँ। हम्म। हम्म, हम्म,
तो चीज़ों को थोड़ा सा ढीला छोड़ के जीना चाहिए।
हाँ, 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 हाँ।
थोड़ा सा खुला छोड़ दोगे तो भगवान भी देखते कि भाई इस आदमी में पेशेंस है, धैर्य है, ये संभल जाएगा एक समय पर जा कर के, मैं इसे ना भी दूँ तो ये अपने आप को संभाल पाएगा।
हम्म। हम्म।
दूसरा, depression जो है वो मानसिक बीमारी है। मानसिक बीमारी का क्योर भी मानसिक चीज़ों से ही होगा।
हम्म।
मेंटली, मैं जैसा मैंने कहा ना, माइंड का वॉश होना ज़रूरी है। मतलब वो वाला माइंड वॉश नहीं, बट माइंड की सफाई, माइंड वॉश नहीं तो फिर ये जंग ही, जैसा मैंने कहा ना depression क्या यही तो है कि, तो ये सफाई कैसे होगी?
<laughs> हाँ। हम्म।
अच्छे लोगों के साथ रहो, दोस्ती अच्छी रखो, रिश्ते अच्छे रखो। जहाँ आपको लगता है भाई ये आदमी थोड़ा इसके पास बैठते ही नेगेटिविटी भर देता दिमाग में, तो उससे दूरी बना लो, उससे दूर रहो, क्योंकि जितना आप नेगेटिव स्पेस में रहते हो उतने आप डिप्रेस्ड हो जाते हो।
हम्म।
तो अब घर में नेगेटिविटी हो तो, तो घर में नेगेटिविटी हो तो अपने आप की पॉजिटिविटी वहाँ दो।
हम्म। हम्म।
जैसे हम कई बार क्या शिकायत करते, भाई उसने मुझे बिगाड़ दिया। अगर उसने मुझे बिगाड़ दिया तो आप भी तो उसको सुधार सकते थे।
हाँ।
अगर वो आपको बिगाड़ सकता है तो आप में ऐसी क्या कमी थी जो आप उसे नहीं सुधार पाए। फॉर एन एग्जाम्पल, लोग दोस्ती का सबसे ज़्यादा देते हैं कि भाई आ, उसने मुझे कहा कि तू ये नशा नहीं करेगा क्या, तू मेरा दोस्त नहीं है क्या, दोस्ती के वास्ते नहीं करेगा क्या।
हम्म। हाँ। <laughs>
अगर वो आपसे पूछ सकता है कि दोस्ती के वास्ते तू नशा नहीं कर सकता, तो आप भी तो पूछ सकते हो कि दोस्ती के वास्ते तू नशा छोड़ नहीं सकता क्या। अगर तू मुझसे ये आशा रखता तो मैं भी आशा रखता हूँ, नहीं दोस्ती के वास्ते हम ये नहीं करेंगे।
हम्म। हाँ।
तो अक्सर हम क्या होता है ना, नेगेटिव चीज़ों को बहुत ईजीली एक्सेप्ट कर लेते हैं और पॉजिटिव जो पॉजिटिविटी है उसको एक्सेप्ट करने में उतना ही डिफ़िकल्ट है।
हम्म।
और जितना आप नेगेटिव स्पेस में रहेंगे आप उतना डिप्रेस्ड होंगे। तो अपना माहौल बदलिए, अपने दोस्त बदलिए, अपने विचार बदलिए, सबसे इम्पोर्टेंट।
हम्म।
क्योंकि चलो बाहर की सिचुएशन नहीं भी चेंज हो पा रही, तो किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि तुमने अपना घर बदला ताकि मैं सुखी हो जाऊं, पर फिर भी सुखी नहीं हुए। तुमने अपनी गाड़ी बदली, किसी पंडित ने कहा गाड़ी में गड़बड़ है, आपने गाड़ी बदल दी, आप तब भी सुखी नहीं हुए।
हम्म।
किसी ने कहा दोस्त बदलो, आप तब भी सुखी नहीं हो। क्यों? क्योंकि आपने अपना स्वभाव नहीं बदला, आपने अपना खुद का बिहेवियर नहीं बदला।
हाँ।
वो जब तक नहीं बदलोगे आप सुखी नहीं हो सकते हो। तो depression का कारण नेगेटिविटी से दूर रखो, थोड़ा अपने आप को पेशेंस बढ़ाओ, अपने अंदर धैर्य बढ़ाओ, और वो तभी बढ़ेगा जब आप धैर्यवान लोगों के साथ रहोगे, उनके संग में आओगे तो अपने आप आपके भीतर भी वो क्वालिटी आ जाएगी।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। वाह, जैसे बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो मन देखा अपना, मुझसे बुरा ना कोई।
बुरा ना मिलिया कोई, मुझसे बुरा ना कोई।
तो सारी जंग जो शुरू हो रही है वो अंदर से ही हो रही है।
जी।
और साथ में जैसे आपने अभी दोस्ती के बारे में बोला कि अगर हम ये कहें कि दोस्त मुझे बिगाड़ रहा है तो वो एक सही, अ, म-, सही जगह नहीं है। या तो आप दोस्त को सुधारो या दोस्त बदलो, क्योंकि दोस्ती जैसे कि, अ, हमने मेरे को एक podcast में ही एक हमारे मित्र हैं आदि भाई, तो उन्होंने कहा था, उन्होंने पहली बात ये उनके मुँह से मैंने सुनी थी कि दोस्ती इकलौता ऐसा रिश्ता होता है जो हम खुद चूज़ करते हैं।
जी। बदलो। बिल्कुल।
तो दोस्ती आपको अगर बेहतर नहीं बना रही है तो आप चूज़ करने में अच्छे इंसान नहीं बन पा रहे हो, आपकी चॉइस अच्छी नहीं है।
हम्म। बिल्कुल, चॉइस गलत है आपकी।
हम्म।
मुझे लगता है दोस्ती इज़ इक्वल टू रिस्पॉन्सिबिलिटी, बहुत बड़ी जिम्मेदारी।
हम्म।
दोस्त कह देना मैं तुम्हारा दोस्त हूँ बहुत इजी वर्ड है, पर दोस्त कहने का मतलब है कि पूरी जिम्मेदारी निभाना सही और गलत की। सिर्फ इतना ना कह देना भाई दोस्ती के लिए तो करना पड़ेगा, नहीं।
हम्म।
आप अगर कोई दोस्त गलत भी है, आ, हम हर तुम्हारे गलत में साथ खड़े हैं, ये दोस्ती नहीं होती।
हाँ।
गलत में हम तुम्हारे अगेंस्ट खड़े होंगे और तुमको समझाएंगे नहीं तुम गलत कर रहे हो, तो दोस्ती है। मतलब हर बुरी चीज़ को सपोर्ट करना दोस्ती नहीं है। तू जो करना है कर ले, हम भाई तेरे पीछे खड़े हैं।
हम्म।
<laughs> ये बड़ा होता है खासकर लड़कों में।
<laughs>
लेकिन नहीं, दोस्त कह रहे हो तो जिम्मेदारी निभाओ।
हम्म।
मित्रता कृष्ण की थी, सुदामा की थी।
हाँ।
आ, उन्होंने अपनी दोस्ती को इस तरीके से बनाया, दूरी रही, इतनी दूरी किसी दोस्ती में शायद नहीं होगी कि बचपन में बिछड़े और फिर जाके मिले कई सालों बाद, लेकिन फिर भी उन्होंने अपनी उस दोस्ती को कहीं भी आ, कलंकित नहीं होने दिया, कम नहीं होने दिया, मतलब पूरा समय दिया।
हम्म। हम्म।
आप कहीं एक लेवल पर भी पहुंच जाते हो। मुझे लगता है आज के समय में ना कॉन्टैक्ट्स बनाए जाते हैं, दोस्ती कम बनाई जाती है।
ओ।
कॉन्टैक्ट्स मतलब कि भाई बना लो, कभी बुरे टाइम में काम आ जाएगा, आपकी एक कॉन्टैक्ट लिस्ट बढ़ जाएगी।
हम्म।
तो वो दोस्ती नहीं है कि भाई जब आप स्वार्थ के लिए बस कभी काम आ जाए इसके लिए आप एक कॉन्टैक्ट बढ़ा रहे हो। नहीं, करो तो दिल से करो, नहीं तो उसकी कोई आवश्यकता ज़रूरत नहीं है। आप अपने सबसे अच्छे दोस्त हो, खुद के खुद से अच्छा दोस्त दुनिया में कोई हो नहीं सकता।
हम्म।
लेकिन अगर रखते हैं दोस्ती तो बहुत सोच समझ के और बहुत जिम्मेदारी से रखना चाहिए।
हम्म। और अगर आप खुद के दोस्त और कृष्ण तो आपके मित्र हैं ही, अगर आप सखा है आपके, अगर उसके अलावा आप किसी को चूज कर रहे हो तो देख के कि भाई वो उस लायक है और क्या आपके मन में वो भाव है नहीं है मित्रता का।
बिल्कुल सखा है। <laughs> देख कर
आपके मन में अगर ये कोई काम निकालने का भाव आ रहा है तो फिर वहीं पे आपकी पूरी मित्रता खराब हो जा रही है।
खत्म है। बिल्कुल।
वाह। और वो एक प्रसंग मैंने देखा है जिसमें अ, अ, सुदामा जी को बहुत भूख लगी होती है, बच्चे सो गए हैं, अ, सुदामा जी को बहुत भूख लगी है और सुदामा जी की पत्नी देखती हैं कि किसी मटके में कुछ चावल के दाने पड़े हुए हैं, तो वो चावल के दाने थोड़े से जो थे वो निकाल के देती है सुदामा जी को, और सुदामा जी उन चावल के चंद दानों में से भी कुछ दाने निकाल के पहले श्री कृष्ण को अर्पण करते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो मैं कहूँगा जब ये दोस्ती की असल Paribhasha है, श्री कृष्ण सब रिश्तों के बारे में बता गए हैं, उन्होंने ये भी बताया कि दोस्ती कैसे निभानी है और दोस्त कैसा होना चाहिए।
नहीं, आप सुदामा की आपने बात छेड़ी, सुदामा द्वारिका गए, कोई भी एक आदमी ऐसा बता दो जिसने कहीं ऐसा पढ़ा, देखा है, लिखा हो कि सुदामा गए और जाकर के उन्होंने कृष्ण से कहा कि आ, मेरी घर की हालत बहुत ख़राब है, कुछ हेल्प कर, कुछ मदद कर।
हम्म। हाँ।
अक्सर दोस्ती, कोई एक आपका इतने बड़े लेवल का दोस्त हो, आप कुछ भी नहीं तो इतना तो आशा रखेंगे ही ना, भाई राजा का बेटा दोस्ती कर लो, कम से कम नौकरी लगवा देगा, नौकरी लगवाएगा।
हम्म। हाँ।
और अगर सुदामा वहाँ गए और उनका इतना वैभव देखा तो वहाँ भी तो सुदामा बोल सकते थे देख के कि भाई कोई काम दे दे मेरे लिए।
हम्म।
कृष्ण कह रहे हैं तुझे कुछ चाहिए? सुदामा कहता नहीं, तेरी बहुत कृपा है, मुझे कोई बच्चे सब बहुत बढ़िया है। और कृष्ण सब जानते हैं, कृष्ण चाहते मुंह से बोले, एक बार कह तो दे कि तुझे स्वर्ग चाहिए स्वर्ग दे दूं, ब्रह्मा जी का पद चाहिए ब्रह्मा जी हटा के तुझको ब्रह्मा बना दूं।
हाँ। हाँ।
लेकिन सुदामा ने कहा नहीं, मेरी दोस्ती निस्वार्थ है, इसलिए मैंने दोस्ती नहीं करी कि ये बुरे समय में काम आ जाए, कुछ मांग लूंगा, नौकरी पैसा, नहीं नहीं नहीं।
हाँ।
वहां से खाली हाथ सुदामा आए। पूरी द्वारिका ने इतिहास में पहली बार एक ऐसा आदमी देखा, फटी धोती से आया और फटी धोती से घर वापस गया।
कपड़े तक भी नहीं उसने कोई अच्छे कि भाई कृष्ण, जिसके लिए कृष्ण दौड़े आए थे नंगे पाँव, सबने सोचा कि ये तो भैया बैग भर भर के ले जाएगा, पर खाली हाथ सुदामा आए, खाली हाथ गए।
हाँ। हम्म।
और यही दोस्ती का सबसे बड़ा मुझे लगता है पहचान होती। हाँ, अपनी मर्जी से तो दोस्त मदद करेगा, कृष्ण ने नहीं किया क्या, सोने का पूरा महल बना के सुदामा को दे दिया, पर सुदामा ने दोस्ती को कलंकित नहीं होने दिया मांग करके।
वाह। हम्म।
मांग कहीं भी होती है ना किसी भी रिश्ते में, तो उससे रिश्ते में मिलावट आ जाती है।
हाँ।
मांग नहीं होनी चाहिए।
वाह।
तो मांग कम करोगे तो रिश्ता अच्छा रहेगा, लंबा टिकेगा।
हम्म। हम्म।
मांग खत्म कर दो, भक्त को भगवान से मांगने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
लोग अक्सर दुख संकट हर लो, ये कर, क्यों बोले हम? क्या वो नहीं जानता हमारा जीवन कैसा है? क्या उसको नहीं पता मैं दुख में हूँ? अगर मुझे भरोसा है वो मेरी हर कहानी को जानता है, तो मुझे क्यों बताना पड़ रहा है उसको कि मेरे दुख संकट हर ले? तू अच्छे से जानता है मेरी सिचुएशन, तुझे अच्छा लग रहा है मैं इस सिचुएशन में रहूं तो मैं भी खुश हूँ, ऐसे ही रख पूरे जीवन भर। और अगर तुझे लगता बदलना तो तू जगत का स्वामी है, ऐसे करेगा और सब बदल जाएगा। भगवान कहते एक पलक झपकती ऐसी जैसी ये दुनिया है ना, ऐसी हजारों दुनिया बना सकते हैं भगवान। क्या इतना सा दुख दूर नहीं करेंगे? क्या इतने पैसे की परेशानी दूर नहीं करेंगे? बट वो चाहते स्थिति में रखना, तो ठीक है, तेरी मर्जी, मैं खुश हूँ जिसमें तू खुश।
हाँ।
प्रेम वही है ना कि तेरी खुशी में, तेरी रजा में मेरी रजा, तेरी मर्जी में मेरी मर्जी, और मांग छोड़ दो तो फिर वो मिलेगा जो कभी सोच नहीं सकते।
वाह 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 वाह।
किसी ने बहुत सुंदर बात कही कि भगवान से आ, कुछ कुछ मांगोगे तो वो कुछ कुछ देगा, उससे बहुत कुछ मांगोगे तो बहुत कुछ देगा, सब कुछ मांगोगे तो सब कुछ देगा, और कुछ भी नहीं मांगोगे तो अपने आप को दे देगा।
हाँ।
भगवान कहेगा ले आज से मैं तेरा, अब मैं तेरे पीछे पीछे, तू आगे आगे, भक्तन पाछे यूं फिरे जो बछड़ा संग गाय।
वाह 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 वाह।
जैसे बछड़ा पीछे पीछे गाय उसके पीछे पीछे भागती है, वैसे ठाकुर जी भक्तों के पीछे चलते हैं। तो नहीं मांगना मुझे लगता है जीवन की सबसे बड़ी भक्ति भी है, दोस्ती भी है, कुछ भी कह लो। ये आप अगर सीखोगे तो आपके संसारिक रिश्ते भी अच्छे चलेंगे और आध्यात्मिक तो अच्छे चलेंगे ही चलेंगे।
वाह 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 वाह, बहुत ही सुंदर बात कही है आपने। और एक चीज़ बस मैं यहाँ पे और जानना चाहता हूँ, एक दो चीज़ें, जैसे कि अब हम लोगों का स्वर्ग लोक है, नरक लोक है, आपके कर्मों के फल आपको मिलते हैं मृत्यु के पश्चात।
जी।
तो जब मेरे को सब फल मिल गए उधर पे जाके, तो फिर कर्मों का फल धरती पर आके क्यों भुगतना पड़ता है? वहाँ पे सब क्लियर नहीं हो जाते सब कर्मों के फल?
ये ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर आदमी नरक में ही जाता हो, ऐसा कोई पक्का नहीं है।
कई बार हमें जो हमारे कर्मों के विधान होते हैं वो धरती पे ही धर, धरती पे ही जन्म लिया, अब अगला जन्म ही धरती पे मिल जाएगा, यही हमको भुगतना पड़ेगा।
हम्म।
जो कुछ ज़्यादा लगता है कि भाई बहुत बड़े लेवल से किसी ने बुरे कर्म किए तो उनको नरकों में जाना पड़ता है। नरकों का विधान सबके लिए नहीं है।
हाँ।
तो जो ऐसे कर्म होते हैं, जैसे कोई झूठ बोल रहा है तो उसको कहीं ना कहीं धरती पे ही ये पाप जो है उसके ख़त्म हो जाएंगे, फिर वो आगे अच्छा कर्म करे बुरा करे उस पे निर्भर करता है। बाकी अगर कोई नरक में भी जाता है तो वहाँ भी आप, नरक क्या है? नरक एक प्रकार की पनिशमेंट व्यवस्था है, वो आपको मिल गई, पर अब ये गारंटी नहीं है कि अब आपको धरती पे दोबारा से एकदम फ्रेश मिलेगा, क्योंकि ये जन्मों जन्मों का अकाउंट है।
हम्म। हाँ।
आप किस ज-, मान लीजिए इस जन्म में बुरे कर्म किए, नरक भेज दिए गए, लेकिन इससे दस जन्म पहले भी तो बुरे कर्म करे होंगे, हो सकता है उसके लिए हमें फिर अगला जन्म मिलना पड़े। तो ये कर्म का एक रोटेशन है, अच्छे बुरे नरक स्वर्ग, ये रोटेशन कभी ख़त्म नहीं होता। इसमें आदमी पड़ा रहता है इस सर्कल में। इससे बाहर निकलने के लिए पाप और पुण्य दोनों से ऊपर जाना पड़ता है, जिसको हम भक्ति मार्ग कहते हैं, प्रेम मार्ग कहते हैं। प्रेम मार्ग में जो चलेगा, भक्ति मार्ग में, वो पाप और पुण्य से ऊपर उठ जाएगा। एक बहुत बड़ी बात है जिसको लोग नहीं समझते।
हाँ।
अगर पाप भगवान से मिलने में रुकावट है तो पुण्य भी रुकावट है।
हाँ।
क्यों? क्योंकि पुण्य से आदमी स्वर्ग जाएगा, स्वर्ग जाने के बाद स्वर्ग परमानेंट नहीं है।
हम्म।
स्वर्ग आप ये समझ लीजिए एक प्रकार का होटल है, फाइव स्टार होटल होते हैं, वो कम से कम हज़ार दो हज़ार स्टार का होटल है।
हम्म। हाँ।
होटल में आप कब तक रख-, रहते हो? जब तक आपका बैलेंस है आपके पास। वो ख़त्म हुआ तो वही होटल वाले धक्का देके निकाल देंगे।
हम्म।
तो स्वर्ग में जब तक हमारे पुण्यों का बैलेंस है, जब तक पुण्यों का हमारे पास अकाउंट है, तब तक वहाँ रहेंगे, उसके बाद फिर धरती पे आ जाएंगे। तो इसका मतलब पुण्य भी बाधक है भक्ति मार्ग में।
हम्म।
आदि गुरु श्री शंकराचार्य जी कहते हैं, न पुण्यम न पापम, न सुखम न दुखम।
ओ।
ना भगवान सुख चाहिए, न दुख, न पुण्य न पाप, इन सब से परे हमको आप चाहिए। तो ये, अ, सुख और दुख, पाप पुण्य, जो एक निचली स्तर के लोग हैं जिनको अभी इसी धरती पे ही घूमना है, उनके लिए तो ठीक है, पर जो भक्ति मार्ग में जाना चाहते हैं और इस सर्कल से बाहर निकलने, उनको भजन करना पड़ेगा और, अ, पाप पुण्य से परे जाके भगवान को पाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ, क्योंकि हमें स्वर्गलोक नहीं पहुंचना है, हमें परमात्मा के पास पहुंचना है, हमें बैकुंठ लोक पहुंचना है।
जी बिल्कुल, हमें भगवान की शरण में स्वर्ग जाने से सुख नहीं मिलेगा।
हाँ।
स्वर्ग जैसा मैंने कहा खत्म पुण्य तो वापस फिर इसी धरती पे वापसी आ गए।
हम्म। रिचार्ज कराने।
लोगों को नहीं पता, लोगों को लगता है स्वर्ग चले जाओ यही एंड है जीवन का, इसलिए नाम के आगे लगाते स्वर्गीय।
हम्म।
जिसकी मृत्यु हो गई सबको लगता स्वर्ग में पहुंच गए, बट ये अल्टीमेट गोल स्वर्ग नहीं है।
हाँ।
अल्टीमेट है कि हम कोई नारायण को भजने वाला है तो वैकुंठ, कोई कृष्ण को भजने वाला है गोलोक जाए, कोई शिव को भजने वाला है तो उनकी शरण में, वहाँ से वापसी नहीं है।
हम्म।
वो फिर परमानेंट भगवान के चरणों में, उनकी सेवा में निरंतर जीव वहाँ लगा रहता है।
हाँ, हमारी आत्मा को परमात्मा मिल जाता है और हम एक हो जाते हैं, तो उस जो जिसके लिए आत्मा तरस रही थी, जो मन की व्याकुलता थी, वो सब खत्म हो जाएगी, तो वहाँ कुछ बचेगा ही नहीं।
जी बिल्कुल। जी।
वाह, आप इतनी अच्छी बातें करते हैं, इतना पॉजिटिव मैसेज बता रहे हैं, लोगों को अच्छी ज़िंदगी का रास्ता बता रहे हैं, सिर्फ इस ज़िंदगी का नहीं, इस जन्म मरण के चक्र से बाहर निकलने का रास्ता बता रहे हैं। लेकिन जितना आप ग्रो कर गए हैं, जितनी आपकी चर्चा है, ये कहना गलत नहीं होगा कि उतने ही लोग आपसे से चिढ़ते भी होंगे।
जी।
हाँ, आपके लिए उनका व्यवहार भी अच्छा नहीं होगा, आपके बारे में उनकी बातें भी अच्छी नहीं होंगी। तो ये क्या आपको कुछ प्रभावित करता है? ये कभी दिमाग में आता है कुछ जब कभी ऐसा आप सुनते हो अपने बारे में कि आप तो सब अच्छा कर रहे हो, खुशियाँ फैला रहे हो, उसके बाद भी जब आपको अपने बारे में ऐसे कुछ सुनने को मिलता है, क्या वो कभी दुख देता है?
मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। <laughs> एक प्लेनेट है प्लूटो।
हम्म।
आज से कुछ समय पहले यूएस के कुछ साइंटिस्ट हुए, उन्होंने ये घोषित कर दिया कि there is no planet called Pluto, कोई प्लेनेट नहीं होता प्लूटो।
हम्म।
प्लूटो को भी ये बात सुनने में आई होगी <laughs> लेकिन प्लूटो ने कभी भी अपने उस ऑर्बिट पर रिवॉल्व होना छोड़ा नहीं।
हाँ, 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 हाँ,
प्लूटो ने नहीं सोचा कि भाई इतने बड़े यूनिवर्स के एक छोटे से गैलेक्सी के, एक छोटे से सोलर सिस्टम के, एक छोटे से प्लेनेट अर्थ के, एक छोटे से कमरे में पाँच छः साइंटिस्ट बैठ के कह रहे हैं कि प्लूटो होता ही नहीं है, प्लूटो है ही नहीं कोई प्लेनेट।
हाँ। हाँ।
तो मैंने जब ये कहीं पढ़ा था तो मुझे लगा कि हमको अपनी लाइफ का प्लूटो बनना चाहिए।
हम्म।
कौन क्या कह रहा है, क्या नहीं कह रहा है, उससे हम अपना जीवन क्यों छोड़ें। लोग बुराई करने वाले, कहने वाले, और बुराई करने वालों की एक बड़ी विचित्र आदत होती है, आगे मिलेंगे तो सलामी करेंगे और पीछे से बदनामी करेंगे।
हम्म। हाँ।
<laughs> ये उनका नेचर है।
<laughs> हाँ।
आगे तो आपको मिल जाए तो वो खूब हा-, मैंने कितनों को देखा है कि भाई यही आदमी एक बार कहीं इंटरनेट पर गलत कमेंट कर रहा है, जैसे वो सामने आया जी राधे राधे। <laughs> तो ये बुराई करने वालों की आदत होती है और इससे हमें कभी भी घबराना नहीं चाहिए।
<laughs>
एक बहुत अच्छी चार पांच लाइन की कविता, और मुझे लगता है जितने भी यंग जो लोग हैं जो कभी-कभी मतलब हार जाते हैं कि भाई उसने बोल दिया, उसने कह दिया, हम परेशान हो गए, घर वाले बोलते तू नहीं कुछ कर सकता, तो, और फिर वो मान भी लेते हैं कि हम नहीं कर सकते लोगों की बात को सुन के।
हम्म।
तो उनके लिए चार पंक्तियां हैं कि तू अपनी खूबियां ढूंढ, क्योंकि खामियां निकालने के लिए तो लोग हैं ना।
हाँ।
अगर रखना है कदम तो आगे रख, क्योंकि पीछे खींचने के लिए तो लोग हैं ना।
लोग हैं ना।
सपने देखने तो ऊंचे देख, क्योंकि नीचा दिखाने के लिए लोग हैं ना।
हाँ। लोग हैं ना। हाँ।
और अगर प्यार करना है तो अपने आप से और परमात्मा से कर, क्योंकि नफरत करने के लिए तो लोग हैं ना।
हम्म। लोग हैं ना। वाह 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 वाह।
तो लोगों का काम भी अगर आप सोचने लग जाओगे तो वो बेचारे क्या करेंगे। <laughs> कुछ काम उनको भी करने दो।
<laughs>
आप अपनी मस्ती से हाथी चलेगा तो पीछे अ, स्वान कुत्ते भौंकते रहेंगे।
हाँ।
तो अच्छाई के लिए अच्छे लोग भी मिलते हैं, ऐसा नहीं है, बुराई वाले भी मिलते हैं।
हम्म।
हमें फोकस अच्छाई पे करना है कि हमारे लिए क्या अच्छा है, जो हम अच्छा कर सकते हैं वो करिए, आगे बढ़िए।
हाँ। हम्म।
आपकी बुराइयां होंगी, लोग आपको पीछे खींचेंगे, लोग आपकी बदनामियां करेंगे, क्योंकि जितना आप आगे बढ़ोगे ये चीज़ें एज अ गिफ्ट मिलेंगी।
हम्म। हाँ।
ये मैं कहती हूँ कि अ, प्रसिद्ध होने का या अच्छा बनने का या नाम कमाने के बाद आपको क्या लगता है, कोई आपको ऑस्कर अवार्ड मिलेगा? बदनामी यही अवार्ड है, ये आपका अवार्ड है, ये आपको इनाम मिल रहा है। आप समझ लीजिए कि अ, आप कुछ कर रहे हो, कुछ बन रहे हो, लोग आपको बदनाम कर रहे, लो ये आपका पहला अवार्ड।
हाँ। हम्म।
आगे और ऐसी लंबी लिस्ट है इन अवार्डों की। लोग आपको पागल कहेंगे, ये दूसरा अवार्ड मिलेगा, लोग अ, बदनामी करेंगे।
हाँ।
तो ये सब चीज़ें आपके रास्ते में आएंगी, पर इससे न डरना है न घबराना है, आगे बढ़ना है। हम जैसे मैं भागवत के साथ साथ एक सेवा का काम करती हूँ, अ, गौ सेवा, और उसमें भी पूरे हम एक हॉस्पिटल चलाते हैं जिसमें सारे बीमार जितने भी पशु हैं उनका ट्रीटमेंट किया जाता है।
हम्म।
तो ये एक वेटनरी हॉस्पिटल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है।
हम्म।
कथा से जो भी पैस-, पैसा आता है, जो भी लोग देके भावना से देके जाते हैं, उस सबको हम वहाँ सेवा में लगाते हैं। जिसकी भी गाय हो हम कहते हैं भाई लेके आओ, कुत्ता है बिल्ली है सब लेके आओ, हम फ्री में इलाज करेंगे। बट अब कई बार ऐसा हो जाता है कि किसी का कॉल आया, हमारे पास पाँच दस एम्बुलेंस है, अ, कहीं टाइम पे एम्बुलेंस नहीं पहुंच पाई क्योंकि वो दूसरी जगह बिजी थी।
हम्म।
तो लोग फ़ोन पर ऐसा एहसान करके जताते हैं कई बार कि क्या कर रहे हो आप लोग, पैसा कमाते हो, कुछ करते कुछ नहीं हो, सेवा तो आपसे होती नहीं है।
हाँ।
जबकि मुश्किल से दो किलोमीटर दूर वो पशु है, आप चाहो तो एक किराए का वाहन करके आप भी ला सकते हो, बट लोगों को कमियां जताना ज़्यादा आता है, अच्छाई का एप्रिसिएशन कोई कोई ही कर पाता है।
हम्म। हाँ।
और अच्छा करने के लिए अब जब आप अच्छा करते हैं तो बहुत आ, मैं कह सकती हूँ हिम्मत चाहिए, बहुत हिम्मत चाहिए।
हम्म।
सेवा का काम, अच्छाई का काम ये हर कोई नहीं करना चाहता है। तो अगर कोई कर रहा है, मैं अपने लिए नहीं कर रही, बट कोई भी दुनिया में कोई भी छोटे से छोटा भी अच्छा काम कर रहा है ना, आप पैसे से सपोर्ट नहीं कर सकते मत करो, बट आप आ, अच्छी भावना से, अच्छे शब्दों से बहुत कुछ हेल्प कर सकते हो।
हाँ।
क्योंकि जब कोई आदमी अच्छा करता है तो वो चाहता है कि भाई मुझे देख के हज़ारों लोग इंस्पिरेशन लें और उस काम को आगे बढ़ाएं।
हम्म।
पर फिर मैंने सोचा कि भाई क्या इससे हमें डर जाना चाहिए। मैं आपको एक अपनी लाइफ का एग्जाम्पल देती हूँ।
हाँ।
ये जब हॉस्पिटल में शुरू किया, पहली गाय वहाँ आई थी, बीमार गाय, 2013 में।
हम्म। हम्म।
वहाँ कोई भी सुविधा फैसिलिटी नहीं थी हमारे पास। एक टेंट बना के हमने उसके नीचे गाय को रख लिया। वो गाय एसिड से जली हुई थी, तो एसिड से जली गाय थी, तो उसमें नॉर्मली गाय के ऊपर कोई दो चार चींटियाँ वैसे ही चढ़ गई, होता पशु है।
हाँ। हम्म।
तो नेक्स्ट डे न्यूज़पेपर में खबर आई कि मेरा नाम लिख के कि देवी चित्रलेखा ने एक हॉस्पिटल शुरू किया और वहाँ बीमार गायों को कीड़े पड़ रहे हैं। तो मैं तो पहली बार ऐसा मेरे साथ कुछ हुआ था, तो मैं तो बड़ी निराशा हुई कि भाई हमने तो अच्छा काम शुरू किया था, तो पहले दिन ही अखबार में नेगेटिव चीज़ आ गई।
हाँ। हम्म।
तो मेरे आदर्श कह लीजिए, बहुत मुझे सपोर्ट करते हैं श्रद्धेय आचार्य बालकृष्ण जी, पतंजलि से, बाबा रामदेव जी के साथ जो रहते हैं, बहुत बचपन से मैं जुड़ी हूँ।
हम्म।
तो मैं अखबार लेके उनके पास गई, मैंने कहा ये तो बड़ा गड़बड़ हो गया बाबा जी, ये तो देखो पहले दिन ही। तो उन्होंने मुझे बहुत अच्छी बात की, उन्होंने कहा कि बस अभी से घबरा गई, इतने में डर गई, मतलब ये तो तेरी शुरुआत है, अभी तो तुमने कदम रखा है इस सेवा के काम में, ऐसे चैलेंज हर रोज़ आएंगे, इसको सहन कर सकती हो तो ही आगे बढ़ना, नहीं तो यहाँ से अभी भी लौटने का टाइम है।
हाँ। हम्म।
तो पता नहीं क्यों होता ना, कभी किसी की बात लग जाती है, वो मुझे लग गई और मुझे आज तक भी उनकी वो बात याद है। मुझे लगता कभी भी कोई भी लाइफ में कुछ भी होता है तो यही कर, वही बात सोच के कि डरना नहीं है, आप अच्छाई से चलो, बुरे लोग बुरा करेंगे, तो हमें अच्छाई को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाना और आगे बढ़ते रहो।
हम्म। हाँ। और मेरे सखा श्री कृष्ण को पता होना चाहिए कि उनका दोस्त सही काम कर रहा है, बाकी वो देख लेंगे।
बाकी वो देख लें, बाकी दुनिया को खुश करने के चक्कर में मत पड़ो, दुनिया कभी किसी से खुश नहीं होती।
हाँ। हम्म।
यहाँ राम जी को भी सुनना पड़ा, यहाँ माता जानकी को सुनना पड़ा, यहाँ भगवान कृष्ण को शिशुपाल ने सौ गालियाँ दी, तो हम और आप तो कौन ही होते हैं।
हाँ।
भगवान तक जब सुन सकते हैं तो हम तो साधारण लोग हैं।
आ, कभी भी किसी की criticism से घबराइए मत। एक कहानी और याद आ रही है।
हम्म। हम प्लीज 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 सुनाइए।
<laughs> आ, एक मेढकों में एक बार एक कंपटीशन हुआ, ये मेरी फेवरेट कहानी है।
हाँ। अच्छा, अच्छा, मेढकों में कंपटीशन हुआ है, ओके।
मेढकों में कंपटीशन हुआ, सारे मेढक एक पहाड़ पे चढ़ रहे हैं, सब लोग चढ़ रहे हैं, बट, अ, कुछ मेढक उसमें से गिरते जा रहे हैं, कुछ आधे तक पहुंचे गिर गए, कुछ दो चार कदम पहुंचे फिर लुढ़क गए।
हम्म। हम्म।
एक मेढक चढ़ता चला जा रहा है और चढ़ते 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 बढ़ता जा रहा है, और जो नीचे वाले मेढक खड़े वो उछल उछल के उसको बोल रहे हैं, मत चढ़ मत चढ़, तू गिर जाएगा, तेरे हाथ पांव टूट जाएंगे, लौट जा वापस आ।
हम्म। हम्म।
तो वो चढ़ता जा रहा मस्ती में और वो टॉप पे पहुंच गया।
हाँ।
अब वो मेढक टॉप पे क्यों पहुंचा? तो उस कहानी में बताया कि वो मेढक टॉप पर इसलिए पहुंचा क्योंकि वो बहरा था कानों से।
<laughs>
वो सारे कह रहे मत चढ़ मत चढ़, तू गिर जाएगा, और वो सोच रहा है कि ये मुझे कह रहे चढ़ जा चढ़ जा, हम तेरे साथ हैं, तू आगे बढ़ आगे बढ़।
हम्म।
तो ये कहानी से मुझे लगा कि जीवन में अगर कुछ करना है ना तो बहरे बन जाओ,
हाँ।
सुनो मत, बस करते चलो करते चलो। जो लोग आज कह रहे हैं ना कि नहीं करेगा नहीं करेगा, जब आप सफल हो जाओगे तो वही कहेंगे हमने बोला था ना, <laughs> हमने थे, हम, हमने क-, सहारा दिया था ना।
हाँ, हाँ, हम थे ना नीचे से, हम कहते रहे थे।
तो ये दुनिया की रीति है, इससे घबरा के रुक गए तो सब खत्म हो जाएगा।
हाँ।
आगे बढ़ो, काम करो, मेहनत करो, भगवान का साथ भरोसा रख के करते चलो, सफलता भी मिलेगी और भगवान भी मिलेंगे।
वाह वाह देवी जी, वाह देवी जी, मैं चाहता हूँ अभी मेरे मन में ढेर सारे सवाल हैं, मैं चाहता हूँ मैं ढेर सारे सवाल और पूछूं, लेकिन समय की थोड़ी पाबंदी है।
<laughs>
आपका वैसे ही जो पूरा आपका दैनिक शेड्यूल रहता है वो बहुत बिजी है, कई लोग ऑलरेडी आपका इंतज़ार कर रहे हैं।
जी
तो यहाँ पे आज की ये जो बातचीत है इसको मैं विराम देना चाहूँगा और मैं उम्मीद करता हूँ देवी जी कि आप मुझे फिर से आपके साथ एक साक्षात्कार करने का मौका देंगी, जब मैं और सवाल जो है मेरे मन के और जितने लोग अभी सवाल पूछेंगे, हमारे जो बाबा लोग हैं वो सवाल पूछेंगे, तो मैं आपके साथ फिर से एक बार बैठ सकूं और बात कर सकूं।
हाँ जी, जी बिल्कुल बिल्कुल, हम, अ, होपफुली फिर से ऐसे सत्संग करेंगे, <laughs> नॉट podcast.
हाँ। हम्म।
सर ये भी जहाँ अच्छी बातें होती है वो सत्संग होता है। तो हम बैठ करके फिर से समय निकाल करके, क्योंकि उद्देश्य एक ही है, जो सुन रहे हैं वो कुछ, अ, अपने जीवन में लाएं।
हम्म।
एक बात सुन के अगर एक आदमी भी चेंज हो जाता है तो मुझे लगता है आपकी, हमारी, सबकी, अ, बिहाइंड द सीन कितने लोग होते हैं, सबकी मेहनत जो होती है वो सफल हो जाती है।
हम्म।
तो आई होप लोग, अ, हमारे इस कॉन्वर्जेशन को, वार्तालाप को, podcast को, सत्संग को सुने और कुछ अच्छा सीखे, ताकि फिर अगली बार हम आएँ और उन तक अच्छी बातें पहुँचाएँ।
बिल्कुल। और मुझे उम्मीद है कि सबसे पहले मैं काफ़ी कुछ सीखा हूँ। मुझे पता है कि ज, जिस दिमाग के साथ मैं आया था, जिस माइंडसेट के साथ मैं आया था, या जो इंसान मैं आज सुबह था, अभी जब मैं यहाँ से उठने वाला हूँ, मैं वो इंसान नहीं रहा, मैं बदल गया हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि जो हमारे बाबा लोग हैं वो भी बदलेंगे ये बात, आपकी बातें सुन के, और हमें निरंतर आपसे सुनने को मिलता रहेगा, आपसे सीखने को मिलता रहेगा। बहुत बहुत शुक्रिया देवी जी।
धन्यवाद। राधे राधे।
राधे राधे। तो बाबा, ये था आज का हमारा podcast जिसमें हमें बहुत मज़ा आया है, बहुत अच्छी बातें हुई हैं, बहुत कुछ सीखने को मिला है। मेरी ज़िंदगी में इन बातों से बहुत प्रभाव आने वाला है और मैं महसूस कर पा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है आप जहाँ पे भी हैं, जिस भी परेशानियों से या जिस भी अच्छी या बुरी चीज़ों से गुजर रहे हैं, आपके जीवन में भी इससे एक अच्छा प्रभाव आए। आप अपना ख्याल रखें बाबा। हम मिलते हैं अगले podcast में। शब खैर।